ये DUNKI VS SALAAR को लेके यहाँ पे एक आर्टिकल था जहाँ पे ना वो डंकी की साइड ले रहे थे ना वो सलार की साइड ले रहे थे। अभी कल ही एक आर्टिकल पढ़ा है मैंने, अब मुझे लगा कि मैं वीडियो में आपके साथ शेयर करूँ। उन्होंने ये लिखा था, मैं आपको एक थोड़ा सा पढ़ के बता देता हूँ। There will be no clash at all, this is only for creating hype. And उन्होंने तीन चार ऐसे कुछ पॉइंट्स वहाँ पे दिए, वो बड़े बड़े हैं, वो मैंने पढ़े हैं, मैं आपको ट्राई करता हूँ बताने का। देखो क्या है कि इनका ये कहना है, उनका तो ओपनली कहना है कि ये क्लैश होगा ही नहीं, देख लेना अभी आप देखते रहो, लेकिन जब टीज़र ट्रेलर की डेट आएगी तब आपको पता चल जाएगा कि अरे अचानक मूवी कैसे इधर उधर हो गई। हो सकता है कि एक दो वीक के गैप में आएंगे ये मूवीज़, एक साथ नहीं आएंगे, ऐसा उनका कहना है। हालांकि मेरा अभी भी कहना है कि क्लैश होगा, मुझे नहीं लगता है कि वो आर्टिकल था इसलिए मैंने उनके भी लेकिन पॉइंट ऑफ व्यू जो देखा उसमें यह था कि एक कहना इनका ये था कि देखो डंकी एक ऐसी फिल्म है जिसकी हाइप तो है, लेकिन इनकी हाइप इनको एक अलग तरीके से क्रिएट करनी है, ऐसा इनका कहना है, क्योंकि वो एक एक्शन फिल्म नहीं है। जैसे जवान और पठान का एक हाइप क्रिएट होने का ये भी चांस था कि वो एक एक्शन फिल्म थी, और एक्शन फिल्म आजकल एकदम अगर तगड़ी बनती है तो मज़ा भी आता है, तो भाई लोग पागल होते हैं। अब यहाँ पे वो जो पागलपन है वो सलार का है, उनके पास वो वैसी हाइप है। तो उन्होंने शुरुआत में वो मूवी ऑलरेडी पोस्टपोन करके ऐसे जगह पे डाली जहाँ पे थोड़ा सा बॉलीवुड कंफ्यूज हो जाए कि यार अब ट्वेंटी सेकेंड पे ही आ रही है ये, और कल जाके वो, क्योंकि वो पोस्टपोन हुई है ऑलरेडी फिल्म, हो सकता है कि वो आगे पीछे निकल ले, पर देयर इज़ हाई चांस कि डंकी वालों ने भी डिसाइड किया हो कि अभी रहने देना है, हाइप क्रिएट होने देना है, बाद में हम भी आगे पीछे हो सकते हैं। अब ये कितना सही कितना नहीं, ये अगले टीज़र ट्रेलर में ही हमको पता चलेगा। पर उनका जो आर्टिकल है वो उसके जो कुछ पॉइंट्स थे उससे ऐसा लगता भी है कि हाँ पॉसिबिलिटी है, क्योंकि जो बॉलीवुड की तरफ से जो दो मूवीज़ आगे खींची गई ना, जो पंद्रह को आने वाली थी जो मूवी अब आठ को जाइए गई है, इससे कुछ तो क्लू मिलता है। अभी कंफर्म नहीं हो रहा है, लेकिन फिर पंद्रह को एक भी मूवी नहीं आ रही है, ऐसा हो रहा है। बाईस को ये दो मूवीज़ आ रही है और ना ही उनतीस को कोई मूवी आ रही है, तो ऐसा कैसे पॉसिबल है? सो पंद्रह वाला जो डेट है क्या होगा वहाँ पे, एक भी मूवी नहीं, ऐसा कैसे पॉसिबल है भाई? कुछ तो झोल है, कुछ तो प्लानिंग है जो लोगों को नहीं दिख रही है। मैं भी ऐसा भी नहीं कुछ वर्ल्ड कप वगैरह है तब सब कुछ ख़त्म है तब तक तो। सो कुछ तो है भाई जो हमें दिख नहीं रहा है। मे बी ये लोग भी, मेकर्स भी हमारे साथ खेल रहे हैं, चाहे ये डायरेक्टर हो, चाहे उसका डायरेक्टर हो, चाहे इसका प्रोड्यूसर हो और इसका प्रोड्यूसर हो, चाहे दोनों एक्टर हो, वो भी तो कंफ्यूज ही कर रहे हैं फैंस को, क्योंकि बीच बीच में ऐसे रूमर्स आ भी तो रहे हैं पोस्टपोन हुई, बाद में इनको एक्सप्लेनेशन देने पड़ रहे हैं कि नहीं हुई भाई।
तो गेम तो दोनों की तरफ से चल रहा है भाई, दोनों का क्लैश होगा या नहीं मुझे तो डाउट है, देखते। पर एक अंदर से फील भी आता है बीच में कि क्योंकि अगर पंद्रह तारीख और उनतीस तारीख अगर खुले हैं तो बाईस तारीख को ही दोनों क्यों आएंगे, तो सवाल पैदा होता है ना भाई, देखते हैं क्या होता है।